स्वागत है आप सभी का Bharat Samachar के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ त्रिशला यादव। दो महीने के भीतर UTTAR PRADESH में तीन माफियाओं की हत्या से जहां पुलिस प्रशासन पर सवाल खड़े हो रहे हैं, वहीं कस्टोडियल डेथ के आंकड़े पर भी सवाल उठ रहे हैं। तो आइए जानते हैं, अगर पुलिस कस्टडी में हत्या होती है तो उसकी कितनी जिम्मेदारी पुलिस या अधिकारी की होती है और 2017 से 2022 तक कस्टोडियल डेथ के कितने मामले सामने आए हैं। अगर पुलिस हिरासत में किसी अंडर ट्रायल कैदी की मौत हो जाती है तो संबंधित अधिकारी पर आईपीसी की धारा 302, 304, 304 ए और 306 के तहत मुकदमा चलाया जा सकता है। इसके अलावा लापरवाह अधिकारियों को पुलिस अधिनियम 1861 की धारा 7 और 29 के तहत बर्खास्तगी या निलंबन से दंडित किया जा सकता है। धारा 302 हत्या से संबंधित है, जबकि 304 गैर इरादतन हत्या से संबंधित है। 304 ए लापरवाही से मौत का कारण बनता है और 306 आत्महत्या के लिए उकसाने से संबंधित है। उन्नीस सौ छियानवे में एक केस के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि पुलिस हिरासत में इंसान की हत्या करना जघन्य अपराध है। इसके बावजूद 2017 से 2022 तक UTTAR PRADESH में पुलिस हिरासत में इकतालीस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं गृह मंत्रालय द्वारा लोकसभा में दी गई जानकारी के अनुसार 2017 में 10, 2018 में 12, 2019 में 3 और 2020 में 8 और 2021 में 8 लोगों की मौत हुई है। पिछले 20 सालों में पुलिस हिरासत में 1888 लोगों की मौत हुई है।